Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं भरवा बैंगन की recipe लेके आई हूँ। ये रहा छोटा वाला भरवा बैंगन। तो यदि भरवा बैंगन बनाना हो तो इसी साइज़ वाला बैंगन आप लीजिए मार्केट से। तो भरवा बैंगन के लिए मैं मसाला तैयार कर रही हूँ। ये रहा लहसुन, टमाटर, प्याज, मिर्चा, टमाटर। तो टमाटर को मैं कट करके रख ली हूँ, तीन टमाटर है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम भरवा बैंगन का मसाला तैयार करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा एक प्याज है, चार मिर्चा है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्चा डालिए और छः सात कली लहसुन है। और ये रहा मूंगफली को भून के मैं ले ली हूँ। और इसी पे मैं फ्रेंड्स हींग डाल दे रही हूँ। एक चम्मच जीरा डाल देंगे। ये फ्रेंड्स डाल देते हैं सरसों। तो सरसों फ्रेंड्स पहले से ही मैं इसको दर के रखी हूँ, टुकड़ा टुकड़ा करके। तो यही सरसों है, मैं हमेशा रखी रहती हूँ, तो इसको मैं डाल दे रही हूँ। सरसों का फ्लेवर बहुत ही टेस्टी लगता है। लहसुन और सरसों की मात्रा ज़्यादा रहे तो बहुत अच्छा है। तो फ्रेंड्स, इसी पे हम एक चम्मच सौंफ डाल दिए हैं, एक चम्मच धनिया पाउडर। मेरे पास खड़ा धनिया नहीं है तो मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। और कलर के लिए हल्दी आधा चम्मच। अब इस सभी को मैं पीस लूँगी, पेस्ट बना लूँगी। तो पेस्ट मेरा हो गया है तैयार। अब मैं टमाटर की प्यूरी तैयार कर ले रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं भरना स्टार्ट करती हूँ। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिला दे रही हूँ। पहले से नमक नहीं मिलाएंगे, नहीं तो नमक पानी छोड़ने लगेगा तो गीला हो जाएगा। तो चलिए भरना स्टार्ट करते हैं। बैगन को निकाल के मैं अच्छे से पोंछ ली हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा भर के तैयार हो गया है। तो मैं तेल में इसको फ्राई कर ले रही हूँ। पहले मैं फ्राई कर लूँगी। तो फ्राई हो गया है फ्रेंड्स। आप लोग को लग रहा होगा तेल ख़राब हो रहा है, तो तेल ख़राब नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। फ्राई करने से सौंधा सौंधा बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस recipe को एक बार आप सब ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में बताइए कि मेरा वीडियो कैसा लगा। तो फ्रेंड्स छान लिए, इसी जो तेल बचा है उसी में मैं डाल दे रही हूँ जीरा। जीरा लाल हो जाने के बाद इसी में मैं कट करके जो प्याज रखी थी उसको डाल दी हूँ। प्याज लाल होने तक मैं भूनूंगी इसे। प्याज लाल हो जाएगा फ्रेंड्स। तो इसी पे देखिए इतना मेरा प्याज लाल हो गया है। जो मैं मसाला रखी थी ना बचा हुआ, वो एक्स्ट्रा मसाला मैं बनाई थी मस इसी ग्रेवी के लिए, तो इसको मैं भून लूँगी अच्छे से इस मसाले को। तो देखिए तेल छोड़ दिया है। इसी पे मैं टमाटर प्यूरी बना के जो रखी थी उसको डाल दी हूँ और कलर के लिए हल्दी डाल दी हूँ। तो फ्रेंड्स इसको हम तेल छोड़ने तक भूनेंगे। और नमक फ्रेंड्स।
एक हिसाब से डालेंगे क्योंकि मैं बैगन में भी नमक पहले से डाल चुकी हूँ। तो ये फ्रेंड्स कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्च डाल दी हूँ और इसको मैं पाँच मिनट तक भूनूँगी तेल छोड़ने तक। तो देखिए हमारा मसाला तेल छोड़ दिया है। अब फ्रेंड्स इसमें मैं डालूँगी पानी। तो पानी आप, आप अपने हिसाब से डालिए कि जितना आपको चाहिए, पानी पतला या गाढ़ा। तो फ्रेंड्स मैं इतना पानी, एक गिलास पानी डाल रही हूँ कि ताकि मेरी ग्रेवी अच्छे से पक जाए। मेरे बच्चों को थोड़ी ग्रेवी वाली अच्छी लगती है। तो आपको यदि सूखा अच्छा लगे तो आप थोड़ा पानी डालें और ज़्यादा अच्छा लगे तो आप थोड़ा पानी डाल दीजिए ग्रेवी वाला। तो चलिए बैगन को इसी में हम डाल देते हैं और स्लो आंच पे रख देते हैं। तो पंद्रह मिनट के लिए स्लो आंच पे देखिए धीरे धीरे पकेगा। तो देखिए फ्रेंड्स पक गया है। अब इस स्टेप गैस को इस स्टेप पे मैं बंद कर दूंगी फ्रेंड्स। देखिए ठंडा होने पे इतना ठीक हो गया है। चलिए कर देते हैं सर। लीजिए आप लोग भी खाइए, बनाइए और कमेंट में बताइए कि आप लोग का bharwa baigan कैसा बना और मेरी recipe कैसी लगी। तो फ्रेंड्स इसको मैं धनिया पत्ती से कर देती हूँ डेकोरेट। इसको आप रोटी से, चावल से, पूड़ी से, पराठा से, किसी से भी खा सकते हैं और बहुत ही इजी recipe है, बहुत ही टेस्टी। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। वीडियो पूरा देखने के लिए thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।